हाई वेल्कम पेक्ट चैनल गाइज नमस्कार में उश्यकुमार और आप देखरो है आपका अपना यूट्यूब चैनल पेट होबीज हिंदी तो आज हमारी साथ है वेनियला जो कि यह एक अमेरिकन बुली डॉग है और बहुत सारे लोग जो है इसे बहुत जादा बाइटर स तो आज हम इसी जो कंफ्यूजन उसको दूर करने वाले हैं लोग इसे जादतर पिटबूल से क्या करते हैं कि इसको कंफ्यूज कर जाते हैं और बहुत लोगों के मन में यह गलत फैमी बाढ़ जाती है कि यह पिटबूल के जैसे ही अग्रसिव होगा यह एक फैमिली और अगर आपको इसका जो पेट नेचर देखना है आपको इसका जो क्या बूलते हैं जो ओनर को फॉलो करने वाला नेचर देखना है तो इसके साथ हमारी एक पिकनिक की वीडियो भी आई है इसक्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा तो एक वार जाकि उस चैनल को सब् किस तरह से हमारे कंपेनियन बनके रहता है और यह दिखे काफी अच्छा शोल्डर है मुझे ते बिल्कुल लगी नहीं रहा कि मैंने डॉक के कंदे पर हांत रखावा यह बिल्कुल एक अच्छा कंपेनियन बन जाता है आपका और मैं जैसा कि हमीशा से कहता है या रहा हू को जरूर देख लिएगा आपको डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक मिल जाएगा और कमेंट में बताएगा आपको हमारी यह वर्निला कैसी लगी और अगर इसकी बेबी आपको चाहिए तो जरूर हम से कॉंटक्ट करिएगा अगर आपके गर में कोई चोर गुसता है तो ओविस बात है इसके डेंजरस लुक को देखके उसकी हवा टाइट हो जाएगी बट अगर आप एक डॉणर है डॉग लवर है एक पेट लवर है तो आपको पता होगा कि यह बिल्कुल भी अग्रेसिव डॉग नहीं है इसे पिटूल के साथ तो बिल्कुल भी कन्फ्यूज नहीं है और मेरी माने तो यह एक बहुत आच्छे नैनी डॉग भी है अगर आपके घर में एक बच्चा है चोटा बच्चा है तो यह उनके साथ काफी हद तक घुल मिलके उनकी केर करेंगे अगर आपने कोई भी छोटा बच्चे इस गाट सोड़ दिया ना तो यह बिल्कुल सेफ देगा बट हाँ अगर आप एक डॉग लवर है या नया नया आपको यह होबी जगा है आपके मन में तो यह रिस्क डारेट मत इस लिजह जब तक और आप शक्रिव की नीचर को समझते है और मैं हमेशाँ तर अब अब करेंट को समझते हैं तो अब के लिए आपको लीएसए-स आमको स्मासूम्मट से में की तरफ देख रहा है कि आपको लगता है यह आपको a всем स्वाइट कर देभा या आपके फैंग coule i.c. सैंसे फचंध और स्वाइसा स्पान थे और सबतने ज्यूर्मान ज़्यादा आपके पैरों के बीच में चलने वाला है अगर आप कहीं भी जा रहे हो आपके साथ-साथ आपके आगे-ागे चलेगा आपका गाडियन मन के मैंने इसे पपी से अभी तक कर देखा और इसके कुछ पपी भी है हमारे पास अगर आप इसे लेना चाहते हो तो मैं ड कोड में लेकि घूमता हूं तो लोग यह सोच के डर के हड़े आते हैं कि भाई इतना खुखार दिख रहा है बट हमें रियालिटी पता है कि यह ऐसा कुछ नहीं करता है और सिर्फ यह इसकी बात नहीं है आप किसी भी डॉक ब्रीड को अगर आपने बच्पन से पाला है आ और इसे डिसोन करने की गलती मत करें बहुत ही प्यारा पापी है अब बात करते हैं इसके खाने पीने की तो खाने पीने में यह बिल्कुल सही है इसके ऊपर कोई नकड़ा नहीं कोई खर्चे नहीं है जादा यह पेट फूड पे आराम से रिवाइब कर जाते हैं यह थोड नहीं होती है यह minimum exercise में भी अपने आपको काफी तक comfortable कर लेते हैं हाँ इसके सब्सक्राइब कर दिया है तो हो सकता है कि आपका डॉग एक किलोमेटर में ठक जाया और अगर आपने इसे चबी नहीं किया है आप regular exercise करा रहे हो तो हो सकता है कि आप इसे बहुत दूर तक काफी दूर तक इसके साथ training कर सको इसके साथ बिल्कुल ही वो feeling भी आगी आपके पास कि आपके पास एक pitbull है वो वाली feeling भी आगी एक अच्छे guard dog की feeling आईगी और ये काफी अच्छा pet dog nanny dog भी है गाईज अगर आपको इसके babies लेने हैं तो मेरे पास इसके babies भी है तो please मुझसे contact कर लिजाया मेरा number description में दिया हुआ है मैं रहने वाले जम शेथपूर का हूँ है और यह dog भी जम शेथपूर में है मिलते हैं next video में guys